क्या GTL में खरीदने का मौका आ रहा है? आइए चलकर बात करते हैं GTL के बारे में और टेक्निकल एनालिसिस लर्न करने की कोशिश करेंगे। देखिए, सबसे पहले अगर इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा जाए, कहने के लिए तो पब्लिक के पास होल्डिंग है सबसे ज्यादा, बट पब्लिक नहीं, इंस्टीट्यूट ने 60% कंपनी को होल्ड किया हुआ है, जो कि एक पॉजिटिव बात मानी जानी चाहिए। यहां पर रिटेल पब्लिक के पास इतना पैसा नहीं है, रिटेल पब्लिक ने सिर्फ 20% का होल्डिंग किया हुआ है। जो अदर कंपनीज हैं पब्लिक एंड प्राइवेट, उनके पास में टोटल मिलाकर करीब करीब 75% का होल्डिंग है। तो ये एक अच्छी बात है हमारे हिसाब से। अब अगर रेवेन्यू की बात करें, रेवेन्यू ऑलमोस्ट फ्लैट है इनका, प्रॉफिटेबिलिटी नहीं है क्योंकि यहां पर इतना ज्यादा कॉस्ट बढ़ा हुआ है इनका, बिकॉज ऑफ that इनका प्रॉफिटेबिलिटी थोड़ा नेगेटिव चल रहा है। अब होगा क्या, जैसे जैसे 4G expansion बढ़ेगा, लोग बाग ने एआरपीयू बढ़ाना शुरू किया है, तो बिजनेस मॉडल बहुत अच्छा है भाई। टेलीकॉम फोन सर्विस सबको चाहिए और ये अपने टावर्स को शेयरिंग बेसिस पर रेंट कराते हैं, तो 4G का कॉस्ट इंप्रूव हो रहा है, जिसकी वजह से इनकी डिमांड बढ़ेगी। वोडाफोन आइडिया भी बहुत बड़े लेवल पर 4G का एक्सपेंड करेगा, जो सीधा का सीधा बिजनेस GTL इंफ्रास्ट्रक्चर को मिलेगा। तो कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी यहां पर बढ़ेगी क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर कॉस्ट सेम रहेगी, अब रेवेन्यू बढ़ना शुरू होना शुरू होगा। यही चीज इसके टेक्निकल भाव पर भी दिखने लगी है, वॉल्यूम के साथ में बढ़ना शुरू हुआ है ये स्टॉक अपने सपोर्ट के लेवल से। एक स्टडी की गई है जिसमें बताया गया है कि टेलीकॉम पावर सेक्टर में मार्केट ग्रोथ कैसी रहेगी। इस स्टडी के अंदर GTL इंफ्रास्ट्रक्चर, बाहर की companies Crown Castle International Corporation, GE infrastructure और इंडिया की भारती इंफ्राटेल भी इंक्लूडेड है। American Tower Corporation from USA biggest tower company भी इंक्लूडेड है। इन्होंने इस स्टडी में बात की है कि क्या पिछला ट्रेंड है और आगे आने वाले दो हज़ार उनतीस साल तक किस तरह से मार्केट की रिक्वायरमेंट चेंज होगी। One grid, off, on grid, off grid, bad grid, सब तरह के सिस्टम को इन्होंने स्टडी किया है। Diesel base, multiple source, diesel source, diesel wind, सब तरह के सिस्टम पे स्टडी करके इनका जो कंक्लूजन निकला है, आगे आने वाले 9 सालों में दो हज़ार उनतीस तक ये रिपोर्ट काफी अच्छे लेवल पर इनकी ग्रोथ दिखाई देगी। अगर आपको इनके कांटेक्ट करना है तो यूएस बेस्ड कंपनी है, इनके कांटेक्ट डिटेल यहां पे दिए हुए हैं। इस रिपोर्ट के मुताबिक जो एक्सपेक्टेड सीएजीआर है वो करीब 11% की रहेगी इस सेगमेंट में। तो ये एक पॉजिटिव न्यूज समझी जाएगी हमारे हिसाब से, जो इन स्टॉक्स को काफी तेजी से ऊपर बढ़ाने की कोशिश करेगी। अगर कल का भाव देखें तो एक रुपये सत्तर पैसे और एक रुपये पचहत्तर पैसे के बीच में स्विफ्ट होता रहा था। यहां पर देखिए अभी काफी अच्छे लेवल से बाउंस बैक किया है। एक रुपये चालीस पैसे का काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, पहले भी यहां पर सपोर्ट लेकर ऊपर चढ़ा, अब भी फिर से यहीं पर सपोर्ट लेके ये ऊपर चढ़ने की कोशिश करेगा। अगर टेक्निकल मोमेंटम सही रहता है तो सबसे पहला टारगेट इसका दो रुपए चालीस पैसे का होगा यहां से। तो अभी और पोटेंशियल अपसाइड बाकी है इस स्टॉक में। कुछ पैरामीटर स्टडी करेंगे। देखिए moving average 60 day moving average का लेवल 176 है, तो जब ये क्रॉस करेगा तो काफी टेक्निकल एनालिस्ट भी इसको बाय की रिकमेंडेशन देंगे। यहां पर बुलिंजर बैंड का लोअर हिस्से से बढ़कर ऊपर हिस्से तक जाना सिंपल तय है, वन हंड्रेड वन रुपी नाइंटी पैसे तक पहुंचने की कोशिश करेगा ये। मैकडी ने बाय सिग्नल जनरेट करके रखा हुआ है शुरू से ही, तो काफी अच्छा मोमेंटम चल रहा है मैकडी के हिसाब से भी। सुपर ट्रेंड ने पिछले तीन दिनों से बाय सिग्नल बनाया है। आरएसआई का लेवल अट्ठावन है। देखिए आरएसआई यहां छब्बीस के लेवल से गिरकर ऊपर चढ़ा है। जब भी आरएसआई नीचे जाए तो बेचिए नहीं और ऊपर आए तो खरीदिएगा नहीं, ये थोड़ा सावधानी से काम कीजिएगा अपना इस तरह से। तो हमारे हिसाब से अगर आपको हमारी कॉपी ट्रेड करनी है तो टू नाइनटी नाइन का एडवांस पैकेज ले सकते हैं यूट्यूब पर। Please consult financial adviser. जय हिंद, जय भारत।